तो आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने जा रहे हैं। इस टॉपिक से काफी बार एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। सो आज हम करेंगे जितने भी राज्य हैं उनके अंदर किस राज्य में कितनी राज्यसभा की सीटें हैं, आज हम ये देखेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है, जैसे राज्यसभा है, राज्यसभा का नाम राज्यसभा ही कब, उन्नीस सौ चौवन में इसका नाम राज्यसभा रखा गया, ठीक है। इसके अलावा क्या क्वेश्चन इससे बनते हैं कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ सीटें हैं वो राज्यसभा में होती हैं दो सौ पचास, दो सौ पचास होती है मैक्सिमम, जिसमें से बारह को नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट और दो सौ अड़तीस, ये दो सौ अड़तीस आते हैं विभिन्न राज्यों और यूनियन टेरिटरी से। ये तो है मैक्सिमम, लेकिन एट प्रेजेंट है दो सौ पैंतालीस, एट प्रेजेंट दो सौ पैंतालीस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। इसका मतलब है कि दो सौ पैंतालीस लोग बैठते हैं राज्यसभा के अंदर। और इसका अगर आगे मैं डिवाइड करूं तो इसमें से चार सीटें तो हैं यूनियन टेरिटरीज की, ठीक है, और बारह सीटें हैं जो जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है, और जो बच गई टू टू नाइन, ठीक है, ये सीटें ये आती हैं राज्यों से, ठीक है। तो आज हम इन दो सौ उनतीस की दो सौ उनतीस सीटों को देखेंगे कि भाई किस राज्य में कितनी आती हैं। और जैसे कि यूनियन टेरिटरीज में हमने देखा, इसके अंदर एक तीन सीट तो आती है दिल्ली की, ठीक है, तीन सीट तो है दिल्ली के अंदर, और एक सीट है पुडुचेरी के अंदर, तो टोटल है चार सीट। इनका हमने पता है बारह नॉमिनेट करता है। तो आज हम देखेंगे दो सौ उनतीस की दो सौ उनतीस ट्रिक के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा, काफी इजी हो जाएगा आपको याद करना, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ट्रिक के माध्यम से। देखिए ये है इंडिया का मैप, ठीक है, थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं मैं, क्योंकि क्या है कि जो याद करना आसानी से क्या याद होता है, अपनी वर्चुअल मेमोरी से हम आसानी से चीजें याद कर सकते हैं, ठीक है। सो हम वैसे ही कोशिश करेंगे चीजों को याद करने की अपनी वर्चुअल मेमोरी से। एक ये रफ सा आइडिया दे दिया मैंने इंडिया का। उसके बाद स्टार्ट करते हैं हरियाणा से ही। हरियाणा, हरियाणा और छत्तीसगढ़, हरियाणा और छत्तीसगढ़ दोनों के अंदर राज्यसभा की पांच सीटें हैं। मैं यहां पे लिख देता हूं हरियाणा और छत्तीसगढ़, पांच सीटें हैं, ठीक है। आप ये इससे याद कर सकते हैं कि भाई हरियाणा के जो लोग हैं वो थोड़ा एग्रेसिव रहते हैं, तो मतलब उनका जो औरों से, ठीक है ना, छत्तीस का आंकड़ा रहता है, तो मतलब जितनी हरियाणा में है उतनी ही छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। हरियाणा का लोगों के साथ छत्तीस का आंकड़ा रहता है, मतलब थोड़ा सा एग्रेशन रहता है उनका एक दूसरे के रिगार्डिंग। तो इसमें देख ली हमने, हरियाणा से स्टार्ट की हमने। उसके बाद जितने भी नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं, जैसे सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, आसाम को छोड़ देते हैं फिलहाल, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। जितने भी नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं, नॉर्थ ईस्ट, उनके अंदर है एक। ये आप याद रख सकते हैं बिल्कुल आसानी से, बहुत छोटे छोटे स्टेट हैं तो एक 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 आती है। आसाम के अंदर, आसाम के अंदर आसाम और पंजाब, इनके अंदर आती है सात, सात सीटें। अब कैसे याद रखेंगे भाई, आसाम है सम, सम किन चीजों को निकालते हो आप, जब दो वर्ड्स को साथ साथ रखते हो ना तभी तो सम निकालते हो, तो इसलिए आसाम की सात और पंजाब की इसकी भी सात, क्योंकि हरियाणा के साथ में है तो इससे आप याद रख सकते हैं भाई इसकी सात, ठीक है। अब इसके बाद यहां पे है उत्तराखंड और यहां पे है हिमाचल प्रदेश और यहां पे है दिल्ली। थोड़ा सा आइडिया देने के लिए बता रहा हूं मैं, एग्जैक्ट यहां पे नहीं है, आपको फोकस इस चीज पे करना है। ये तो सिर्फ एक वर्चुअल मेमोरी की आपके दिमाग में छप जाए। तो क्या हुआ, दिल्ली से कुछ लोग चले, जो जैसे जाते हैं ना आप शिमला घूमने के लिए जाते हैं तो एक सोलो ट्रिप पे कोई रेयरली जाता है, तो लोग क्या करते हैं दोस्तों के साथ मिलके जाते हैं। तो दिल्ली से तीन लोग चले, कहां के लिए, हिमाचल और उत्तराखंड के लिए। तो यानी दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड दोनों के, इन तीनों के अंदर है तीन सीटें, ठीक है। दिल्ली से तीन लोग चले हिमाचल मतलब शिमला और उत्तराखंड मतलब बद्रीनाथ वगैरह घूमने के लिए, ठीक है। ये देख लिया हमने, नॉर्थ ईस्ट कवर कर लिया, ये कवर कर लिया। अब ये देखिए, ये जो जम्मू कश्मीर है, ठीक है, जम्मू कश्मीर आपको पता है दो हज़ार उन्नीस में इसको बाइफर्केट कर दिया था, दो भागों में बांट दिया। तो ये, ये आपके लिए छोड़ रहा हूं मैं कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि जम्मू कश्मीर के अंदर कितनी है, क्योंकि इनको भी दोनों को यूनियन टेरिटरीज बना दिया गया है, ये जम्मू कश्मीर और ये लद्दाख, ठीक है, दोनों को यूटी बना दिया गया। तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ वहां पे कितनी है। आप देखिए राजस्थान और यहां पे उड़ीसा, ठीक है, वेस्ट बंगाल, बिहार, तो देखिए बंगाल और बिहार, जो वेस्ट बंगाल है और बिहार है, उनके अंदर है 16 सीटें, ठीक है। तो इसको आप कैसे याद करेंगे कि वेस्ट बंगाल और बिहार कि जैसे कि अगर दो लोगों के बीच में फाइट हो जाती है तो आप एक हाइपोथेटिकल कंडीशन मान लेते हैं कि भाई उसके वेस्ट बंगाल गाल पे, कि भाई उसके गाल पे 16 स्ट्राइक हुई, भाई 16 बार किसी ने मारा तो वो हार गया, तो वेस्ट बंगाल और बिहार 16, तो वेस्ट बंगाल और बिहार के अंदर कितनी है, 16 सीटें हैं, ठीक है। और यहां पे आता है झारखंड, झारखंड, तो झारखंड के अंदर, झारखंड के अंदर है 6 सीटें। कैसे याद करेंगे, देखिए हरियाणा है, हरियाणा के डिवीजन कितने हैं, 6 हैं, मतलब खंड बोल सकते हैं आप उनको। तो ऐसे ही झारखंड के अंदर भी 6 सीटें हैं, ठीक है। झारखंड कवर कर लिया। अब हम चलते हैं मध्य प्रदेश, यहां पे है गुजरात, ठीक है। राजस्थान और उड़ीसा, यहां पे लिख देता हूं मैं राजस्थान और उड़ीसा, दोनों के अंदर है 10 सीटें, ठीक है। इनको कैसे याद रखेंगे आप कि भाई राजस्थान उड़ीसा, उड़ीसा मतलब दिशा से मिलता जुलता है ना भाई, दिशा, कि भाई किसी ने दिशा पूछी किससे, जो वहां पे राजा था उससे पूछी कि दिशा पूछी, और किस लैंग्वेज में पूछी भाई, उसने पंजाबी में पूछा कि मुझे दस दो, कि भाई दस दो वेहर में कहां जाना है, तो उड़ीसा दिशा पूछी राजा से, दस दो, दस मतलब दस पूछी, पूछना बोलते हैं ना पंजाबी में, ठीक है। उसके बाद देखिए यहां पे आ गया महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात, दोनों के अंदर मध्य प्रदेश और गुजरात, इनके अंदर कितनी सीटें हैं, इनके अंदर हैं 11 सीटें, गुजरात और मध्य प्रदेश। मध्य इसमें आप क्या याद रखेंगे कि कोई गेम था यार, ऐसे याद रखो भाई रात को, रात को जब आप बेबी, जब आप, आप छोटे थे तो आप कई बार डरते थे, आप कई बार डरे होगे, ठीक है। तो आप जब डरते थे, जब छोटे थे, तो आप अपने जो पेरेंट्स हैं उनके बीच में सोना पसंद करते थे, मतलब उनके मध्य में रात को, ठीक है, तो उनके मध्य में सोना पसंद करते थे। मध्य में मतलब ये 11 से आपके पेरेंट्स हो गए, एक पेरेंट्स इस साइड, एक पेरेंट्स इस साइड, मतलब 11। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं, मध्य प्रदेश और गुजरात के अंदर कितनी सीटें हैं, 11 सीटें हैं। और महाराष्ट्र, आप हम याद करते हैं महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है, महाराष्ट्र, उसके बाद यहां पे चलते हैं हम, यहां पे हमने देख लिया तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, ठीक है, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल, ठीक है। देखिए तेलंगाना, तेलंगाना में भी सात सीटें हैं, जैसे हमने देखा असम के अंदर, पंजाब के अंदर। यहां पे मैं लिखता हूं तेलंगाना, तेलंगाना के अंदर भी सात सीटें हैं। तेलंगाना कि भाई लोग उसका साथ देना पसंद करते हैं जिसके पास तेल है, क्योंकि तेल आजकल बहुत महंगा है ना, तो इसलिए तेलंगाना में भी सात सीटें हैं, ठीक है। तेलंगाना देख लिया हमने, सात सीटें हैं। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, अब देखो कर्नाटक, कर्नाटक के अंदर हमने देखा कर्नाटक, भाई वो नाटक करने कहां गया, बाहर गया, मतलब बाहर गया, हरियाणवी लैंग्वेज में बोल देते ना, बाहर को बाहर जा रहा है, बाहर, तो इसके अंदर है बारह सीटें, कर्नाटक के अंदर बारह सीटें, ठीक। और केरल, केरल के अंदर जैसा कि आप सब आपने सुना होगा केर, वो गाना सुना होगा, तू तो साडी केर नहीं करदा, तो केर नी करदा, नी मतलब नाइन, नाइन सीटें हैं केरल के अंदर, ठीक है। तमिलनाडु, तमिलनाडु के अंदर है अठारह सीटें, अठारह। तो तमिलनाडु, ये इसको आप क्या कैसे याद कर सकते हैं, जब भी शादी वगैरह होती है किसी की, शादी के अंदर क्या होता है कि शादी के अंदर मतलब ऐसा होता है कि कई बार जैसे कोई भी गेस्ट है या कोई भी लोग हैं, जैसे अस्त व्यस्त होते हैं, इधर उधर जाना रहता है, और तो उसके अंदर कुछ लोग जैसे अपने सिर पे सामान लेके चलते हैं, और तो कई बार क्या होता है कि लाडुआ की प्लेट भी सिर पे रख के चलनी पड़ती है, तो मतलब अठारह, तो तमिलनाडु, लाडू को सिर पे अठारह है, तो मतलब अठारह, ठीक है, इसके अंदर होगी अठारह सीटें, ठीक है। So I hope mostly cover हो चुके हैं। उसके बाद आ गया यूपी, यूपी तो सबसे ज्यादा सीटें हैं जो राज्यसभा की हो या फिर लोकसभा की हो, तो सबसे ज्यादा सीटें हैं यूपी की। यूपी के अंदर हैं इकतीस सीटें, ठीक है। और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर है उन्नीस सीटें, उन्नीस, कि भाई उन्हीं का राष्ट्र है ये, आप याद ऐसे याद कर सकते हैं भाई उन्हीं का राष्ट्र है ये, उन्नी महाराष्ट्र। सो आई होप हमने सारे के सारे स्टेट कवर कर लिए हैं आई थिंक। अगर कोई स्टेट नहीं कवर हुआ तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं, बाकी मुझे लगता है कि मोस्टली हमने स्टेट कवर कर लिया। अगर कोई भी स्टेट रहता या स्किप होता तो आप अपनी तरफ से उसका, उसकी ट्रिक बना लें। तो मैंने एक मतलब मोस्टली बना दी है ये ट्रिक, आपको बता दिया। इससे एडिशनली हमने जानकारी देखी, उन्नीस सौ चौवन में पहली बार इसका नाम राज्यसभा रखा, राज्यसभा इसको बोला गया, ठीक है। उसके अंदर देख लिया हमने दो सौ पचास टोटल सीटें होती है, लेकिन आज एट प्रेजेंट दो सौ पैंतालीस हैं, ठीक है। उसके बाद जो फोर्थ स्केड्यूल है, फोर्थ शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन की। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो आठ थी, लेकिन धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते बारह हो गई हैं। तो उसमें से फोर्थ शेड्यूल है ना, उसके अंदर जानकारी मिलती है हमें किस चीज की, इस चीज की कि भाई किस राज्य को किस कितनी कितनी राज्यसभा की सीटें मिलेंगी, कि कौन सी के अंदर, फोर्थ शेड्यूल के अंदर। उसके बाद खींचने को तो बहुत लंबा खींच सकता हूं मैं इस टॉपिक को, लेकिन हम यहीं तक कंसाइज रखते हैं, ठीक है। तो मतलब सिर्फ ट्रिक तक ही कंसाइज रखते हैं। तो ये थी ट्रिक, इसके माध्यम से आई होप आपको बहुत इजीली याद हो गई होंगी। So this is all from my side, thanks for watching this video, thank you.